हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? भावी प्रयोगशाला सहायक, क्योंकि आप सभी भावी प्रयोगशाला सहायक बनने जा रहे हो। आपने पेपर दिया बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से मेहनत की, अच्छे से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाया और उसके तत्पश्चात आपको जो सबसे ज़्यादा सब्र है कि सारा काम होने के पश्चात सर फाइनल रिजल्ट और ज्वाइनिंग, और एक सबसे ज़्यादा क्वेरीज मेरे पास आ रही है स्टूडेंट्स की जिनका सिलेक्शन हुआ है कि सर कितनी सैलरी होगी, ये पैसे कितने मिलेंगे, तो ये सारी चीज़ें मैं आपकी डाउट दूर करने वाला हूँ। इससे पहले मैं एक मोस्ट इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन और देना चाहता हूँ, क्योंकि ये जो आज जो बात हो रही है डेडिकेटेड किस विद्यार्थियों के लिए जिन्होंने 2022 में lab assistant का एग्जाम दिया था। ठीक है भाई, ये वीडियो आज जो बन रही है, आज मैं आपको एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि 6 जनवरी को उन विद्यार्थियों का डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है। ये भाई हर विद्यार्थी तक जरूर पहुंचाना, ठीक है। अधीनस्थ बोर्ड की साइट पे पूरा प्रोसेस डाला हुआ है, जो विद्यार्थी एब्सेंट थे उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन 6 जनवरी को होगा, ठीक है। पहला ये इन्फॉर्मेशन सभी को देना। और 2023 में क्या सर वैकेंसी दोबारा आएगी? बिल्कुल ये भी आएगी, बट अभी आते हैं हम आपके क्वेरीज के ऊपर। बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ। आप हमारे पुराने विद्यार्थी रह चुके हैं, हमसे पढ़े हैं, हमारे से सिलेक्शन हुआ है आपको, और आप तक अगर पहले उस ग्रुप से नहीं जुड़े हो, सिलेक्टेड ग्रुप से, तो आप इस नंबर पर मैसेज कर देना। और जो अदर इंस्टीट्यूट से पढ़कर जुड़े हैं उनके लिए अलग ग्रुप है, तो आप इस नंबर पर मैसेज कर देना 9929786377। राजस्थान के अंदर सबसे ज़्यादा सिलेक्शन अपनी ही कोचिंग इंस्टीट्यूट से निकले। चलो छोड़ो इन चीज़ों को, बात को साइड में रखते हैं। सबसे पहले आते हैं मेरे प्यारे बच्चों कि सर हमारा फाइनल रिजल्ट कब को देखने को मिलेगा। तो आप सभी को पता है कि अभी 6 जनवरी को आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम चलेगा, किनका जो एब्सेंट थे, ठीक है। उसकी फिक्स आप मान के चलो ज्यादा से ज्यादा 20 दिन बोले तो आपका फाइनल रिजल्ट, पहला क्यूरी सोल्व हो गई आपकी सर लास्ट वीक ऑफ जनवरी तक कंफर्म आ जाएगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन क्या है सर, ज्वाइनिंग कब मिल जाएगी? जो ज्वाइनिंग आपकी फरवरी तक मिल जाएगी। फरवरी भी कब? 15 तारीख तक। क्यों 15 तारीख तक लास्ट ज्वाइनिंग मिल जाएगी फाइनल रिजल्ट आने के 15 दिन बाद, क्योंकि आप सभी को पता है कि प्यारे बच्चों इस बार जब ये एग्जाम हुआ था आपका, ये जो, जो जून के अंदर एग्जाम हुआ, बहुत सारी चीज़ें बड़ी फास्ट चली और कुछ आप लोगों ने भी सहयोग किया, थोड़ा प्रेशर बनाया अधीनस्थ बोर्ड से, तो चीज़ें और आगे चली गई। अब बात आती है कि सर ये ज्वाइनिंग हो गई, इसके पीछे जल्दी क्यों हो जाए? इसके पीछे कारण ये है कि बेटा बजट पास करना और बजट के अंदर ये चीज़ शो करेगी सरकार। मैं जेन्युइन रीजन देता हूँ आपको कि हाँ हमने ये वैकेंसी कंप्लीट करवा दी है।
ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जल्दबाजी इस वैकेंसी को कंप्लीट करवाने की, आपकी वैकेंसी लास्ट 15 फरवरी तक कंप्लीट होकर ज्वाइनिंग हो जाएगी, ज्वाइनिंग आ जाएगा। ज्वाइनिंग के बाद प्रोबेशन पीरियड चलेगा, उसमें सैलरी क्या होगी, नेट ग्रोस सैलरी क्या होगी, आफ्टर प्रोबेशन पीरियड सैलरी क्या होगी, वो सारे डाउट्स मैं आज की वीडियो में आपकी दूर करने वाला हूँ, जिसके लिए काफ़ी ज़्यादा बच्चे, और मैं ये कह रहा हूँ आप अगर व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हो, क्योंकि मैं इसलिए आपसे कनेक्टिविटी बना रखी है, आपका सिलेक्शन होने के पश्चात आप सभी को बुलाया जाएगा और सह सम्मानित किया जाएगा आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से। पहले भी बच्चे आए थे बट फाइनल सिलेक्शन के बाद मैं सबको दोबारा से बुलाने वाला हूँ, ठीक है। अब चलते हैं अगले पॉइंट पे, सैलरी क्या होगी। देखो सैलरी क्या होगी, यहाँ पर मैं बात करते हैं। यहाँ सैलरी क्या होगी, on the basis of old pension scheme, भाई ओल्ड पेंशन स्कीम लगेगी क्या? बिल्कुल। प्रोबेशन पीरियड दो ईयर के बाद सैलरी क्या होगी। अब देखो सबसे पहला पॉइंट कि सर हमारा ग्रेड पे कितना है। प्यारे बच्चों ग्रेड पे आपका अट्ठाईस सौ है, लेवल एट वाले बच्चे हो आप, ठीक है। अब उसके बाद मैं आगे बढ़ना चाहूँ, देखो सैलरी आगे भी बढ़ेगी जब आपका आठवां वेतन लागू होगा। फिलहाल सातवें वेतन के अकॉर्डिंग हम सैलरी की बात करें लेटेस्ट डाटा के बेसिस पर। देखो प्यारे बच्चों जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा उसके तत्पश्चात प्रोबेशन पीरियड में जो सैलरी लगने वाली है दो ईयर तक, दो ईयर तक जो सैलरी मिलेगी, दो प्रोबेशन पीरियड होता है। कोशिश जारी है स्टूडेंट्स के द्वारा, आपको मेरी तरफ से कोई सहयोग चाहिए कि सर प्रोबेशन पीरियड हट जाए, देखो आज तक तो हटा नहीं, बट कोशिश करें अगर प्रोबेशन पीरियड हट गया तो सैलरी आपकी ज़्यादा हो जाती है, बट कोशिश है बच्चों की। यहाँ उस प्रोबेशन पीरियड जो बात है उसके अकॉर्डिंग हम बात करना चाहिए कि जो बेसिक सैलरी मिलेगी वो मिलेगी अट्ठारह हजार पाँच सौ प्रोबेशन पीरियड में। उसमें क्या क्या डिडक्शन हो जाता है, उसके अंदर आपका जीपीएफ कट जाता है, ठीक है, आरजीएचएस कट जाता है जो राजस्थान गवर्नमेंट हेल्थ जो है उसका कट जाता है कितना, चार सौ चालीस, ठीक है। हितकारी निधि पर मंथ के हिसाब से बात कर रहा हूं मैं, पर मंथ के हिसाब से जो हितकारी निधि है ये दिसंबर के लास्ट में कटता है ढाई सौ रुपये, ये आप छोड़ो, ठीक है, दो साल तक कटेगा दिसंबर के लास्ट में, उसको आप नेगलेक्ट करो। जैसे अभी आपकी जनवरी फरवरी में ज्वाइनिंग होगी तो दिसंबर के लास्ट में आपका कटेगा ही, ठीक है। इसके अलावा ये जीपीएफ कटेगा और चार सौ चालीस रुपये ये कटेंगे। और आपकी कोई भी सामूहिक दुर्घटना घटना भगवान करे ऐसा किसी के साथ ना, बट उसके लिए सरकार ने एक योजना दे रखी है तीन लाख तक फ्री है। बट अगर आप मतलब आप दस लाख का लेना चाहो, आप पंद्रह लाख का लेना चाहो बीमा जो भी, तो उसके लिए आपको अलग से डिडक्शन करवा सकते हो, ये डिपेंड्स ऑन यू. बट अगर आप तीन लाख तक का है तो उसके लिए फ्री है। तो ये टोटल बेसिक सैलरी कितनी है बच्चों, अट्ठारह हजार पाँच सौ। तो उसमें से ये दोनों हर मंथ के कटने के पश्चात आठ सौ ये और चार सौ चालीस ये आरजीएस, तो टोटल आपके अकाउंट में प्रोबेशन पीरियड में दो साल तक जो रुपया आएगा वो कितना आएगा, सत्रह हजार दो सौ साठ के अराउंड रुपया आप लोगों के पास आने वाला है।
ठीक है। उसके बाद जब ये इतने रुपए आ जाएंगे, उसके बाद दो साल के बाद आफ्टर प्रोबेशन पीरियड, जब प्रोबेशन पीरियड आपका खत्म हो जाता है, उसके पश्चात बेसिक सैलरी जो आपको मिलेगी बच्चों वो मिलेगी छब्बीस हजार तीन सौ। अब हर साल तीन परसेंटेज इंक्रीमेंट होता है भाई, हर साल तीन परसेंटेज इंक्रीमेंट होगा, जिसमें आपको डीए मिलता है कितना, निन्यानवे सौ चौरानवे, या फिर आप ट्रिपल नाइन फोर आप याद रख सकते हो। और एचआरए मिलता है नाइन परसेंटेज और अट्ठारह परसेंटेज, दोनों अलग अलग है, डिपेंड्स ऑन सिटी। जैसे आप एच आर ए अट्ठारह परसेंटेज किनको मिलेगा, जो बीकानेर से हैं, जयपुर से हैं, जोधपुर से, कोटा से, अजमेर से। जो डेवलप्ड सिटी से हैं उनको एच आर ए थोड़ा सा ज़्यादा मिलता है, दुगना मिलता है। बाकी अदर कोई भी सिटी है, इसके अलावा जो सिटी बच गई उसके अंदर जो एच आर ए मिलेगा वो केवल नाइन परसेंटेज मिलेगा, ठीक है। अब ज्वाइनिंग आपकी कहाँ थी वो आपके ऊपर डिपेंड है बेटा, आपने के स्कोर के बेसिस के ऊपर आपने जो चॉइस फिल करी थी शुरुआत के अंदर पाँच छः ऑप्शन दिए थे, उसके अकॉर्डिंग आपकी ज्वाइनिंग आई, और ज्वाइनिंग की प्रोसेस बहुत फास्ट होने वाली है। तो टोटल सैलरी आपके अकाउंट में आती है अड़तीस हजार छह सौ इकसठ, ठीक है। अब बचा कितना हमारे पास, कितना रह जाएगा, तो अब इसमें से भी कटौती होगी। अब देखना, ये तो सैलरी आई थी, अब इसमें कटौती देखो ये चारों चारे सब मिल गए इतने आगे। अब ये उसके बाद आपकी टोटल जो डिडक्शन होगा वो होने के बाद नेट सैलरी आपके अकाउंट में कितनी रह जाएगी, तो अगर हम बात करें जीपीएफ कटता है आपका सोलह सौ पच्चीस रुपये का, एसआई कटता है कितना, बारह सौ रुपये का, आरजीएस चार सौ चालीस, ठीक है। टोटल ये सारे कटने के पश्चात टोटल सैलरी रह जाती है पैंतीस हजार तीन सौ छियानवे, ठीक है। तो ये आपको बाद में मिल जाते हैं जब बुढ़ापे के समय आपको, जब आप बच्चे हो जाएंगे, आपके पोते पड़पोते हो जाएंगे, तब जब लास्ट में आपको सारे रुपए मिल जाते हैं। ये सैलरी के अलावा जो कटे हैं ना वो सब कुछ, और ये जो तीन साल तक का ये फ्री है इसमें भी, और ये हर हर साल के दिसंबर में एंड में कटते हैं, ठीक है। तो मैंने बहुत अच्छे तरीके से आपको सैलरी वगैरह सारे डाउट्स आपके दूर कर लिए। फिर भी अगर कोई बच्चा आपकी फैमिली में lab assistant 2023 के लिए प्रिपेयर करना चाहता है, चाहे होम साइंस हो, ज्योग्राफी, देखो साइंस वालों का तो बैच स्टार्ट हो चुका है, ज्योग्राफी होम साइंस का रिकॉर्डेड कोर्स है, लाइव जल्द ही उसका स्टार्ट हो जाएगा, इनका लाइव हो चुका है और सबसे कम प्राइसेस में मात्र ग्यारह सौ इक्यावन रुपये के प्राइसेस में हमने कोर्स स्टार्ट किया है। आपकी फैमिली में कोई भी प्रिपरेशन करना चाहता है तो बेस्ट फैकल्टी के साथ पढ़ सकता है। इसके अंदर हम ऑलरेडी रिकॉर्डेड है और लाइव भी है। और जो बच्चे हमारे पुराने बच्चे जिसको जल्दबाजी है पढ़ने की, जिसको लग रहा है कि हम थोड़े बहुत इधर उधर हो सकते हैं, तो आप अभी से तैयारी करो, नेक्स्ट ईयर वैकेंसी आएगी, हमें इस बार की बार अपना सिलेक्शन जरूर करवाना। और आप जिनका भी सिलेक्शन हो गया या जिनका भी लिस्ट में नाम है सारे के सारे वो बच्चे प्लीज़ मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप मैसेज जरूर कर दे, और इसकी पीडीएफ लेने के लिए भी मैसेज कर देना, मैं आपको ये सैलरी वाली पीडीएफ भी आपको व्हाट्सअप कर दूंगा, टेलीग्राम में डाल देंगे, Gs Planet classes jaipur के टेलीग्राम में, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद साथियों। फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना, मैं आपके सारे डाउट दूर कर दूंगा। जय हिंद अगेन।